हेलो दोस्तों, आइए हम लोग Nifty में आज के प्राइस एक्शन को समझते हैं। और मार्केट में अभी जो है बहुत अच्छा, आज तो मतलब बहुत दिनों के बाद में <laughs> पूरा दिन मार्केट प्राइस एक्शन को फॉलो किया, मतलब बहुत दिनों के बाद हुआ कि मार्केट ने सुबह में जो रिट्रेसमेंट जब भी आ रहा था तो पॉइंट फाइव परसेंट से ऊपर जा ही नहीं रहा था। और आप देख लो, मान लो कि हमने रिट्रेसमेंट थ्योरी के यूटिलाइज कर रहे हैं हम, तो यहाँ ये हमारा जो हाई है और ये लो है, पॉइंट फाइव परसेंट पे यहाँ रिट्रेसमेंट मार्केट ने लिया। चलो ठीक है, लोग हर बार इसमें क्या कर रहे होंगे कि इसको लॉन्ग करने की कोशिश कर रहे हैं, शॉर्ट करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। मैक्सिमम लोगों के साथ ये प्रॉब्लम आई होगी कि इसको लॉन्ग कर रहे होंगे और ये मार्केट हर बार उनको गच्चा दे करके और हर बार जो है सो पॉइंट फाइव परसेंट पे गया, फिर वहाँ से फिर नीचे आ गया मार्केट। अगेन यहाँ से देखोगे आप तो ये अगेन यहाँ से पॉइंट फाइव परसेंट पे देखोगे और फिर वहाँ से मार्केट नीचे आ गया। अगेन जो है सो यहाँ पे अच्छा मार्केट में जनरली क्या होता है आप देखोगे, ये, ये भी पॉइंट फाइव परसेंट से मार्केट में सेलिंग आई है, तो पूरा दिन मार्केट में जो है सो पॉइंट फाइव परसेंट मतलब ऐसा प्राइस एक्शन बहुत कम देखने को मिलता है, ना के बराबर देखने को मिलता है जो इस टाइप के प्राइस एक्शन मार्केट में बनते हों। जैसे मान लो कि हमारा एक ये लो लगता है, अगेन ये, ये एक मिनट रुक जा, ये हो गया, फिर मार्केट ने यहाँ रिट्रेसमेंट किया, फिर मार्केट नीचे आ गया, फिर रिट्रेस कर गया, फिर मार्केट यहाँ पे नीचे आ गया, फिर रिट्रेस कर गया, फिर मार्केट नीचे आ गया, फिर रिट्रेस कर गया। मतलब इस टाइप के मार्केट ना के बराबर देखने को मिलता है। और अभी बजट का टाइम है तो मार्केट एक नया हाई नहीं लगाने की कोशिश कर रहा है। देखो मार्केट ऊपर तो जा रहा है लेकिन उतना ही तेज़ी से मार्केट नीचे भी आ रहा है। इसका ये मतलब हुआ कि मार्केट जो है एक रेंज में ही रहना चाहता है, मार्केट ना एक्सट्रीम बुलिश होना चाहता है ना एक्सट्रीम बेयरिश होना चाहता है। और ये 500 का जो लेवल था, जो पहले भी हमने मार्क करके रखा था कि 500 का लेवल स्ट्रॉन्ग है, मार्केट एडजैक्ट यहाँ पे यहीं से कल बाइंग आई थी। अब देखो तो यहीं से कल बाइंग कितनी सुंदर बाइंग आई थी और मार्केट वहीं फिर से पहुँच गया। तो मार्केट में कोई खास मतलब कि पॉजिटिव मूवमेंट नहीं है, नेगेटिव मूवमेंट नहीं है, मार्केट ऊपर जा रहा है, फिर से सेलिंग आ रही है, फिर नीचे आ रहा है। मार्केट को क्योंकि मार्केट टॉप आउट है तो थोड़ा सा इंतज़ार करेगा यह मार्केट। एक नया हाई लगा था, फिर मार्केट नीचे आ गया। अभी अब बजट के बाद या बजट के पहले सेलिंग आती है, क्योंकि अगर ये सेलिंग कंटिन्यू होती है तो हो सकता है कि बजट के दिन भी सेलिंग रहे, अदरवाइज एक नया हाई मार्केट में लग सकता है, तो बात की बात है। लेकिन प्राइस एक्शन तो भाई एकदम फ्रेश बना हुआ था आज, मज़ा आ गया।